हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? आशा करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपको बताने वाला हूँ fact for low cut off RRB junior engineer CBT two के बारे में। वीडियो को अंत तक देखें, स्किप ना करें और समझें कि RRb cbt 2 की या आरआरबी जूनियर इंजीनियर की जो कट ऑफ है वो कम क्यों जाएगी। मैं आपको कुछ फैक्ट्स बताऊंगा और लास्ट में मैं अपने अनुसार या अपने अनुमान से एक कट ऑफ बताऊंगा आपको। अगर आपको अच्छा लगे तो आप उसे फॉलो कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वही कट ऑफ रहेगी या वो कट ऑफ नहीं रहेगी, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं कह सकता, क्योंकि मैं कोई आर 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 बी का कर्मचारी तो हूँ नहीं या कोई ऑफिसर तो हूँ नहीं कि मैंने कट ऑफ बनाया। इसलिए मैं आपको एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में बताऊंगा वीडियो के लास्ट में। तो मैं आपको फैक्ट बताता हूं कि आरआरबी जूनियर इंजीनियर की जो कट ऑफ है सीबीटी 2 की वो लो क्यों जाएगी। तो सबसे बड़ा फैक्टर है इसके अंदर कि जो वैकेंसी थी इस बार वो बहुत ज़्यादा थी। वैकेंसी जो थी इस बार बहुत ज़्यादा थी। पिछले बार की वैकेंसी से अगर कंपेयर करें तो पिछली बार 2200-2300 वैकेंसी के करीब थी और इस बार लगभग लगभग 14,000 के करीब वैकेंसी हैं। और इसके अंदर देखा जाए तो पिछली बार से अब की बार 5 गुना वैकेंसी ज़्यादा है। और इसके अंदर जैसा कि आपने देखा था कि पहला पेपर नॉन टेक था, तो सारे बच्चों ने इसको फॉर्म भरा था, जो नॉन टेक्निकल की तैयारी कर रहे हैं वो भी और जो टेक्निकल की तैयारी कर रहे हैं वो भी। लेकिन ज़्यादातर केस में ये देखा गया है कि जो नॉन टेक्निकल की तैयारी कर रहे थे उन्होंने प्री निकाल लिया और जो टेक्निकल की तैयारी कर रहे थे उनसे प्री नहीं निकला। बहुत सारे बच्चों ने प्रोटेस्ट भी किया था कि मिनिमम क्वालिफाई मार्क्स पे हमारा सिलेक्शन किया जाए, लेकिन रेलवे ने उनकी बात नहीं सुनी। तो एक सबसे बड़ा फैक्टर तो यही है कि इसमें जो सी बी टी 2 के अंदर जो कैंडिडेट बैठे हैं, जो अपीयर हुए हैं, जो क्लियर हुए हैं, सेलेक्टेड हुए हैं, वो बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो नॉन टेक्निकल हैं, नॉन टेक्निकल की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं। और बहुत सारे यूट्यूब चैनल बता रहे हैं कि 110 कट ऑफ, 20 कट ऑफ। मैं उनसे एक चीज़ पूछना चाहता हूँ, क्या आप ये मान सकते हैं अगर मैं आपसे पूछूं कि आप कोई पेपर दे के आए हैं और आप 200 नंबर का पेपर और आपने 150 नंबर किए हैं, 150 नंबर का क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट किया, तो क्या आप आने के बाद ये कह देंगे कि मेरे मेरे 100 के सौ, 100 गलत हो जाएंगे या 50 ठीक होंगे? ऐसा कोई भी नहीं कहता। लेकिन बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि 20 जाएगी कट ऑफ, 130 जाएगी। चलो मैं मानता हूँ इतनी जा सकती है, उनका हिसाब है, उन्होंने रिव्यू किया है, बहुत सारे बहुत सारे कैंडिडेट का सर्वे किया है। लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा कि यूट्यूब पर कमेंट में तो मैं भी एक ये डाल दूँ कि मेरे 150 में से 150 आए हैं, क्या वो बात सच है?
हम स्कूल के इतने सारे पेपर दिया आपने भी, मैंने भी। हम जो पेपर को आसान बताते थे, क्या उसमें हमारे टेंथ में, ट्वेल्थ में हमारे कभी या ट्वेल्थ की बात की जाए तो कुछ परसेंट लोगों को छोड़कर क्या उनके कभी सौ में से सौ मार्क्स आ पाए? आसान पेपर होने के बाद भी। मैंने कह दिया, तुमने कह दिया, चार पांच बंदों ने कह दिया, दो तीन हज़ार बंदों ने कह दिया कि पेपर आसान आया था सी बी टी टू का तो कट ऑफ हाई जाएगी। कंपटीशन हाई है, मैं मानता हूँ। कंपटीशन इस बार बहुत हाई है, लेकिन इतना भी हाई नहीं है कि आपकी जो कट ऑफ है वो सत्तर या पचहत्तर परसेंट तक चली जाएगी, वो भी डेढ़ सौ में से। इतना कंपटीशन भी अभी हाई नहीं हुआ है कि किसी वैकेंसी की जो कट ऑफ है वो सत्तर पचहत्तर परसेंट चली जाए। और जो पिछली बार की कट ऑफ के बारे में बात करें तो उसके अंदर जो पिछली बार जो पेपर होता था वो सिर्फ एक पेपर होता था, सबके लिए कॉमन पेपर होता था। उसमें सबके मैकेनिकल में सिविल के क्वेश्चन, सिविल में मैकेनिकल के क्वेश्चन, नॉन टेक टेक सब पूछा जाता था। एक पेपर के अंदर अगर आप देखें तो सारी चीज़ों निचोड़ करके कट ऑफ बनानी होती थी रेलवे को। उसके अंदर भी अगर आप कट ऑफ देखें तो मुश्किल से मुश्किल साठ परसेंट गई है। एक आध जोन की मैं कहता नहीं कि ज़्यादा चली गई हो। और एस सी एस टी की देखा जाए तो चालीस पैंतालीस ही है, ओ बी सी की देखा जाए तो पैंतालीस से पचास होगी, लेकिन ज़्यादा कट ऑफ नहीं गई कि अस्सी चली गई। और ऐसा भी नहीं है कि उस समय आज से तीन चार साल पहले कंपटीशन इतना नहीं था, पढ़ने वाले बच्चे तो थे, लेकिन कंपटीशन अब ज़्यादा हो गया, ये मैं मानता हूँ। और दूसरा फैक्टर ये है कि जो वैकेंसी का माहौल चल रहा है, वैकेंसी का जो माहौल चल रहा है, वो बहुत सारी वैकेंसी निकल रही है। एसएससी जूनियर इंजीनियर का भी पेपर हुआ है, फिर अभी और होने वाला है चार पाँच महीने बाद। NTPC, group D, MTS, SSC, CGL, CHSL, बहुत सारी वैकेंसी निकल रही है। तो माहौल जो है वैकेंसी का वो ये है कि लोग बाग इस पर जो कैंडिडेट है कुछ ध्यान देंगे, कुछ इसी पे फोकस्ड होंगे कि मुझे आरआरबी जूनियर इंजीनियर में ही जाना है, कुछ होंगे कि आरआरबी जूनियर इंजीनियर में नहीं हुआ तो एसएससी जूनियर इंजीनियर में देख लेंगे। दूसरा सबसे बड़ा फैक्टर ये था। और तीसरा फैक्टर जो था कि टाइम, टाइम हमें जो इसके अंदर मिला था वो टाइम हमें बिल्कुल नहीं मिला। इसके अंदर टाइम जो दिया गया था मुश्किल से मुश्किल दो हफ्ते दिए गए थे। तेरह तारीख को, तेरह अगस्त को रिजल्ट आया था और अट्ठाईस अगस्त से पेपर स्टार्ट हो गए थे। हाँ, वो उनकी थोड़ी किस्मत है कि लीक हो गया था तो बीस पच्चीस दिन बाद हुआ पेपर, वो उनकी अपनी प्रिपरेशन है।
लेकिन जो टाइम दिया गया था रेलवे की तरफ से वो बहुत ही कम था। ये भी एक लो कट ऑफ जाने का पूरा फैक्ट बनता है। और सबसे बड़ा फैक्ट जो बनता है कि टीयर फर्स्ट में जो सीबीटी फर्स्ट में जो क्वालिफाइड हुए थे वो नॉन टेक कैंडिडेट थे। लगभग लगभग पंद्रह गुना के आसपास एक एक पोस्ट पर कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ था। उसके अंदर से दस कैंडिडेट ऐसे थे जो नॉन टेक वाले थे। नॉन टेक वाले मतलब जो एसएससी या एनटीपीसी की तैयारी कर रहे थे या कर रहे हैं, मतलब नॉन टेक थे। उनका टेक्निकल से उन्होंने डिग्री तो की है लेकिन वो टेक्निकल की तैयारी नहीं करते, उनका टेक्निकल एवरेज से थोड़ा सा कम है। और अगर उन बच्चों का सिलेक्शन हो भी गया तो उन्होंने फिर तैयारी करनी शुरू की तो उनके लिए टाइम बहुत कम था। और आप भी जानते हैं जो सिलेबस आपने चार साल में पढ़ा उसको चौदह या पंद्रह दिन में कवर करने के लिए कितना कितनी मेहनत करनी पड़ती है। और सबसे बड़ा जो इसमें मैं फैक्टर कहूँगा वो कहूँगा नॉन टेक्निकल कैंडिडेट वाला का ही, क्योंकि बहुत सारे जो टेक टेक्निकल के कैंडिडेट थे उन्होंने प्रोटेस्ट भी किया था कि जी मिनिमम क्वालिफाई पे कट ऑफ लगाकर हमें भी हमें भी क्लियर का मौका दें, सी बी टी टू हमारा भी क्लियर करवाएं। लेकिन आरआरबी ने ऐसा कुछ नहीं आरआरबी ने ऐसा कुछ नहीं किया। उन्होंने अपनी कट ऑफ लगा दी और जो बच्चे उसे क्लियर करे उनको सी बी टी टू के लिए एलिजिबल कर दिया। उन्हें एलिजिबल किया तो बहुत सारे जब टेक्निकल वाले कैंडिडेट थे वो परेशान हो गए, उन्होंने प्रोटेस्ट किया, कोई उनकी सुनवाई नहीं हुई। तो अब ऐसे देखा जाए कि नॉन टेक्निकल वाले कैंडिडेट इन इस वैकेंसी में सी बी टी टू में ज़्यादा थे, तो मेरे हिसाब से जो कट ऑफ थी वो जो पिछली बार थी वही रहेगी, इस बार भी एक दो नंबर ऊपर जा सकती है, लेकिन हाँ नीचे आने के बहुत कम, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, ऊपर जाने के बहुत कम चांसेस हैं, हाँ नीचे आने के चांसेस ज़्यादा हैं। जो मैंने आपको फैक्ट बताया उनसे अगर आप वैकेंसी को रिलेट करते हैं तो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।